हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं राजेश आप लोगों का बहुत बहुत welcome करता हूं, स्वागत करता हूं आप लोगों को आपके ही इस channel Gupta TV YouTube Hindi channel के अंदर। हम इस टेक्निकल एनालिसिस के सीरीज में हम आप लोगों को सिखाने वाला हूं आज के वीडियो में चैनल पैटर्न्स के बारे में। चैनल पैटर्न्स, चैनल पैटर्न्स के बारे में हम आपको सिखाने वाला हूं, ascending Chainnel, Descending Chainnel और Horizontal Channel. ठीक है, तो ये जो चैनल होता है तीन प्रकार के चैनल होते हैं। ठीक है, तीन प्रकार के ही चैनल होते हैं, Ascending Chainnel और Descending Chainnel और Horizontal Channel. असेंडिंग जो चैनल है वो higher high and higher low को टच करते हुए जाना चाहिए आपका ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन पिछला वीडियो आप देखे होंगे ट्रेंड लाइन का, जो कि अप ट्रेंड का ट्रेंड लाइन जो डालते हैं वो सपोर्ट सपोर्ट में, और ये असेंडिंग जो चैनल का जो ट्रेंड लाइन हम डालेंगे वो higher high and higher low, है ना, यानी कि सपोर्ट में ट्रेंड लाइन और रेजिस्टेंस में भी ट्रेंड लाइन डालेंगे तो उसे हम बोलेंगे Ascending Chainnel. और Descending Chainnel उसे बोलेंगे जो lower high and lower low, है ना। जैसे कि पिछला वीडियो आप देखे थे डाउन ट्रेंड वाला, है ना, डाउन ट्रेंड वाला ट्रेंड लाइन, तो उसी तरह इसके अंदर सपोर्ट में भी और रेजिस्टेंस में भी हम दो ट्रेंड लाइन डालेंगे, lower high and lower low, तो उसे हम बोलेंगे Descending Chainnel. और Horizontal Channel जो रेंजिंग यानी कि साइड वे मार्केट जाएगा, दोनों बट सपोर्ट में भी और रेजिस्टेंस में भी हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे साइडवेज। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ट्रेंड लाइन यहाँ डाला, डाला हुआ है, एक सपोर्ट में एक रेजिस्टेंस में। ये higher high higher high higher high, ये higher low higher low higher low higher low, है ना। तो इस प्रकार का अगर हमें असेंडिंग मतलब इस प्रकार का चैनल हमें दिखाई देता है चार्ट में, तो इसे हम बोलेंगे Ascending Chainnel. और ये जो है Descending Chainnel चार्ट में इस तरीके से जो ट्रेंड लाइन डालेंगे, एक ऊपर से और एक नीचे से, हायर लो आप यहाँ पर देखेंगे हायर लो हायर लो और यहाँ पे लोअर लो लोअर लो, ये दो ट्रेंड लाइन जो डाला जाएगा चार्ट के अंदर, तो इसे हम बोलेंगे Descending Chainnel. इस प्रकार का अगर चैनल पैटर्न बनता है चार्ट के अंदर तो इसे हम बोलेंगे Descending Chainnel. और Horizontal Chainnel इस प्रकार का जो ऊपर बॉटम को रेजिस्टेंस बॉटम रेजिस्टेंस जो सेम लेवल में साइडवेज मार्केट में जाता है तो उसे हम बोलेंगे Horizontal Chainnel. जैसे कि यहाँ पर आप Ascending Chainnel का एक एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख सकते हैं, और दो कम से कम मिलना चाहिए, दो स्विंग पॉइंट मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए एक हायर हाई, हायर हाई और नीचे में भी यहाँ पर देखिए हायर लो और हायर लो, है ना। यहाँ पर हायर लो हायर लो बनते जा रहा है, यहाँ पर हायर हाई और हायर हाई ये बनते जा रहा है। तो इस प्रकार का अगर ट्रेंड लाइन हमें मिलता है, इस प्रकार का चैनल पैटर्न हमें मिलता है चार्ट में, तो इस चार्ट को हम बोलेंगे ascending channel pattern. इस पैटर्न को हम ascending channel pattern बोलेंगे। और यहाँ पर अधिकतम ascending channel में जो ब्रेकडाउन होगा वो नीचे के तरफ होगा, है ना, नीचे के तरफ ही होगा। अगर ऊपर के भी होता है कभी-कभी तो वो फॉल्स होता है, वो फॉल्स होता है, ठीक है। लेकिन अधिकतर ascending channel का पैटर्न जो है उसमें ब्रेक नीचे के तरफ होता है। तो यहाँ पर जहाँ पे ब्रेक, जैसे यहाँ पे डाउन में ब्रेकआउट हुआ, तो जहाँ पे ब्रेकआउट होता है वहाँ पर हमारा ये एंट्री पॉइंट रहेगा, सेल का एंट्री पॉइंट रहेगा। और जितना ये इसका हाइट है, चैनल का जितना हाइट है उतना हमारा टेक प्रॉफिट रहेगा और यहाँ पर उसके ऊपर में हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। स्टॉप लॉस यहाँ पर हम सेट करेंगे, यहाँ पर स्टॉप लॉस, और जितना ये हाइट है उतना नीचे के तरफ हम टेक प्रॉफिट हम अपना सेट करेंगे। और चार्ट में इस प्रकार का अगर हमें दिखाई देता है पैटर्न, तो इस पैटर्न को हम बोलेंगे Descending Channel pattern. यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक ट्रेंड लाइन ऊपर के तरफ यानी रेजिस्टेंस और एक सपोर्ट के सपोर्ट सपोर्ट, और ये higher higher low higher low बनते जा रहा है और नीचे का लोअर लो लोअर लो बनते जा रहा है। तो इस चैनल को हम बोलेंगे Descending Channel. तो ये Descending Channel में अधिकतर ऊपर के तरफ ब्रेकआउट होता है, है ना। Descending Channel में ऊपर के तरफ ही ब्रेकआउट होता है तो वो वैलिड माना जाता है, और कभी-कभी नीचे के होता है तो वो फॉल्स होता है, ठीक है। तो ज़्यादा अधिकतर जो Descending Channel बनेगा इस प्रकार का, तो वो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होगा। तो जहां पे ब्रेकआउट होगा वहां पर हमारा बाय का एंट्री पॉइंट रहेगा, ठीक है, बाय का एंट्री पॉइंट रहेगा। और जितना ये हाइट है चैनल का उतना हम ऊपर के तरफ हम टेक प्रॉफिट रखेंगे और नीचे यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा देंगे, ठीक है। स्टॉप लॉस यहाँ लगा देंगे और यहाँ पर टेक प्रॉफिट रहेगा हमारा। और ये है Horizontal Channel का एग्जाम्पल। यहाँ पर क्या है कि साइडवेज मार्केट जा रहा है, तो ये Horizontal Channel जो है यहाँ पर हम यहाँ पर अगर यहाँ पर पहुंचता है तो यहाँ पर सेल कीजिए, यहाँ से यहाँ तक प्रॉफिट होगा। फिर यहाँ पर आता है तो यहाँ से बाय का ट्रेड लीजिए, यहाँ से यहाँ तक प्रॉफिट होगा, है ना। और यहाँ पर पिछला देख लीजिए जहाँ स्विंग पॉइंट है वहाँ पर स्टॉप लॉस लगा दीजिए, ठीक। और एक और तरीका है, अगर ऊपर को ब्रेकआउट होगा तो हम बाय का एंट्री लेंगे और नीचे का तरफ ब्रेकआउट होगा तो वहां पर हम सेल का एंट्री लेंगे। और जितना ये हाइट रहेगा, मान लीजिए ऊपर अगर ब्रेकआउट होता है तो हाइट के हिसाब से उतना ऊपर टेक प्रॉफिट रखेंगे, और अगर नीचे के तरफ ब्रेकआउट होता है तो हाइट के हिसाब से उतना नीचे टेक प्रॉफिट रखेंगे और उसका स्टॉप लॉस उसके ऊपर रखेंगे, ठीक है। अगर नीचे को ब्रेकआउट हुआ तो ऊपर में यहाँ पर स्टॉप लॉस रखेंगे, अगर ऊपर को ब्रेकआउट हुआ तो नीचे यहाँ पर हम स्टॉप लॉस रखेंगे, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि आप लोगों को Descending Channel और ascending Channel और Horizontal Channel के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। तो आप लोग चार्ट के अंदर प्रैक्टिस कीजिए। आप लोग जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप लोगों को हैबिट होगा, उतना ज़्यादा आप लोगों का एक्सपीरियंस बढ़ेगा। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कम से कम दिन में एक दो घंटा आप लोग चार्ट के अंदर प्रैक्टिस कीजिए, है ना। ये बस केवल आपको दिमाग में बैठा लेना है कि इस टाइप के चैनल अगर बनता है तो उसे Ascending Channel बोलना है, और इस टाइप का बनता है तो उसे Descending Channel, और साइडवेज को Horizontal Channel बोला जाता है। तो उस हिसाब से हम वहाँ पर एंट्री पॉइंट ले लेंगे, उस हिसाब से एंट्री और एग्जिट अपना मार्केट में ये बहुत परफेक्ट जाता है, ये जो Ascending Channel, Descending Channel और Horizontal Channel होता है, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो जो भी अपलोड करूं तो आपके मोबाइल या पीसी पर नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। इसी तरह की जानकारी आपको एनी टाइम हमारे इस चैनल पर आप लोगों को मिलता रहेगा, ठीक है। तो चलता हूँ, फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हमारे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you, thank you so much, thanks for watching this video.
Thanks for watching my video. Like, comment और सब्सक्राइब जरूर करें।